हेलो इस्टुडेंट्स कैसे हैं आपका स्वागत है आपके अपने चैनल फिजिक्स में सुमाना ठोब मैं में बच्छों हम क्लास 12 में फिजिक्स स्टुडी कर रहे थे क्लास 12 की फिजिक्स में लाइट प्रकास चैप्टर रुणों का चल ला था उसी में हम नेक्स वापे आपके लिए बताने जा रहे हैं आज क्रांतिक कोड यानि की रुटिकल एंगिल क्रांतिक कोड क्या होता है ठीक है बहुत इंपोर्टेंट है इसको अच्छे से समझेगा क क्रांतिक कोड से कहते हैं इससे पहले अपुवर्तन हमने आपको समझाया था वर्टन के नियम बताये थे तो उसी में आगे बढ़ते हुए अपुवर्तन कोई हमने एक प्रस्ट लिया है ठीक है और इस प्रस्ट के एक और जो है उपर हमने लिए सगनमाध्यम कांच ले लि हम और सकत्तव में लिए यहां पर यह कोई अपतन बिंदु ले लिया जहां कोई किराड आपकित हुई अहां पर देखिए इस तरह से कोई किराड आपकित हुई ठीक है इस बिंदु से अपुवर्तन के पश्टात तो क्या होगी दूसरे मादून में जब चाईगी तो सवगल मादून से पलängt जाती है तो आभी अभी लंसे दूर दूर चाती है कैसे निकल जाएगी स्तरह से एक बहा एक जाएगी यह कौण सी ओगए आप ज़ित किरण और कम रेद के बश्च्राद निकल जाएगी अप वर्तित किरण ठीक है तो इस तरह से अगर कोई प्रकाश की किरण सदल माध्य हमसे दिरल माध्य में जाती है तो अप वर्तन के पश्चाद वैं क्या होती है अगलम से दूर हट जाती है अब अगर हम यह जो आप तन कोड है आई यह अधर का अप वर्तन कोड आप अपरतन कोड आप और कोड का मान बढाते जाए ठीक यह करण ऐसी है थोड़ा सा बढाया ऐसी हुई तो अप वर्तित किरण प्रकाश कोर गई यह उपर कोड जाए गी जाएगी देखिए अगर हमने आपतन कोड लें गया इतना ये इस तरह से ठीक तो अपवर्तित किरण कैसे हो जाएगी और उपर हो जाएगी ठीक तो इस तरह से हम आपतन कोड का मान बढाते जाएगी तो एक विशेश आपतन कोड मिलेगा जिस पर ये अपवर्तित किरण जो है वह कैसे हो जाए दिभर का प्य जो बना लेगी यानि कि यह देखिये इस तरह से अगर हमारी कुछ कि घसी अगर हम इस आपकोड । मान और ज़्यादा बढ़ाए क्रांतिक कोड से भी जादा कर दे है इसका मान अगर हम क्रांतिक कोड से भी जादा कर दे तब क्या होगा है उस कर्णिशन में देखिए ये तो हमारा क्रांतिक कोड हो गया आई सी इसके लिए यह अपवर्तन कोड कितना हो गया है अगर हमने क्रांटिक कोड से भी ज्यादा बढ़ा दिया या इस तरह से आई क्रांटिक कोड से भी ज्यादा एंगल पे तो क्या होगा तो इस आंत्रेक परावर्तन जब आपतन कोड का मांच का आंत्रेक परावर्तन से ज्यादा होता है तो प्रकाश्री के रड़ दूसरी मांध्य में ना जाके उसी मांध्य में बापस परावर्ते तो जाती है यह क्रिया कहनाती है पूर आंत्रेक परावर्तन चिक तो पूर आंत्रेक और प्रकाश की किरार्ण उसी माध्यम परावर्तित हो जाती है इस क्रिया को पूर्णाम्तिक परावर्तर कहते हैं और यह भाग जो है इस क्रिया में क्या होता है? बहुत ज़्यादा चमकने लगता है तो पूर्ण आंत्रिक परावर्तर की में दो सर्पे होती है क्या? कि प्रकाश जो है हमेशा सगर माध्यम से बिरल माध्यम में जाना चाहिए दूसरा आपतन कोड का माध्यम क्रांतिक कोड से जादा होना चाहिए उस घटना में जो है पूर्ण आंत्रिक परावर्तर होता है चिक? तो दोनों ही चीजे दोनों ही रेफिशन इंपोर्टेंट है क्रांतिक कोड क्या है? पूर्ण आंत्रिक परावर्तर क्या है? तो आप अच्छी से study कर ली जाएगा और पूरांतिक परावरतर का आपने एक example जो है देखा हुगा ये व्यावार में ही कैसे कि अगर आप कोई कांच का भी कर ले उसमें कोई परखनली उसको आप पानी में भी करमें तिर्षा करके अगर डालते हैं तो एक स्थिति ऐसे आती है उसको तिर्षा करते जाएंगे तो परखनली की तली है वह बहुत ज्यादा चमकने लगेगी बहुत ज्यादा शाइन करने लगी ऐसा पूरांतिक परावरतर के करार होता है कैसे जब जबने टैस्ट्ट्यूब खाली ली है उसके अंदर हवा है और उसको हमने पानी में रखा उसमें प्रिकाष जहल से कहा गया वायू में अपू बारतन होता जो है अगर तो प्रिकाष की किरण जल से वायू में ना जाकर क्या होगा जल में वापस लौट जाएगी बापस परावर्तित हो जाएगी और ढीकर होपकर करके भी धेख सकते हैं ऐसे ही देखें कांच पे जो है अगर दरार पर जाती है चटक जाता है वो कोई शाइन करने लगता है वो भी पूरामतिक परवर्तन की कारण ही होता है ठीक है और जो है इसके और एक्जाम्पल्स आप इस्टेडी कीजेगा बहुत ही अच्छा टॉपिक है यह और अगर आप जो है चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इस पर आपको फर्स्ट यह इंटर की फिजिक्स की वीडियो मिलती रहेंगी और जो है आप बोर्ड की तयारी अभी से बढ़िया करके करिए गर है वे नाइस टी थैंक यू